हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? ट्वेल्थ आपने पास आउट कर लिया है और ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद आप कॉलेज में एडमिशन लेने जा रहे हैं, चाहे रेगुलर में लेने जा रहे हैं, चाहे एसओएल के अंदर लेने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो मैंने एक बनाया था रेगुलर वर्सेस एसओएल, बच्चों ने देखा। आज का है कि जो बच्चे bcom ऑनर्स या प्रोग्राम, ये वीडियो सिर्फ उनके लिए है, उसमें से किसकी वीडियो को, मतलब कौन-कौन से सब्जेक्ट्स वो सेलेक्ट करें और किस तरीके से उनके सब्जेक्ट्स होने वाले हैं। मैं तीनों की बात करूँगा, रेगुलर, एसओएल और एनसी वेब तीन है, और प्रोग्राम और ऑनर्स, इन तीनों की बात करूँगा। आज की वीडियो जो होने वाली है वो कॉमन होने वाली है सभी बच्चों के हिसाब से, और सभी बच्चों को इसमें ऑप्शन मिलेगा। फिर मैं वीडियो जो लेके आऊँगा आप सभी के डिमांड के ऊपर, आपको टॉपिक वाइज ऑनर्स के लिए अलग लेके आऊँगा, रेगुलर और प्रोग्राम के लिए अलग अलग, मतलब स्पेसिफिक वाइज जिसमें कोई दिक्कत ना हो। तो सर अब देखते हैं हम यहाँ पे फटाफट से सर क्या है और सारा सिनेरियो क्या बन रहा है यहाँ पे और किस तरीके से हमें सब चीज़ों को फॉलो करना है। तो सर हमारा bcom ऑनर्स और प्रोग्राम, और ये सिर्फ आपका एनईपी बेस यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एनईपी के बेस पे जो एडमिशन लेंगे सिर्फ उनके लिए है, और जिन्हों हर एक यूनिवर्सिटी इसका मतलब सिलेक्शन कर सकते हैं, चाहे आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी के बच्चे हो, बाहर वालों को भी जहां एनईपी ऑप्ट हो गया है वहां पे मिल सकता है। चलिए देखिए आपके जो सब्जेक्ट्स है कुछ इस तरीके से, दिल्ली यूनिवर्सिटी के बेसिस पे मैं बात कर रहा हूँ, सब्जेक्ट कुछ इस तरीके से डिसाइडेड है। होपफुली आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिख पाए। ठीक है, चलिए सर दिल्ली यूनिवर्सिटी की मैं बात कर रहा था, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में आपका जो सिलेबस है कुछ इस तरीके से डिजाइन किया गया है। आपके पास मैं कुछ बातें बता दूं, आपके पास जो टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट होंगे सेमेस्टर वन के अंदर, मैं सेमेस्टर वन की चर्चा कर रहा हूं आपसे, टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट जो होंगे, चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो, चाहे बच्चा एसओएल का हो, चाहे बच्चा नॉन कॉलेज का हो, कोई भी हो, आपके टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट रहने वाले हैं सर सेवन रहने वाले हैं। सेवन को दो कैटेगरी में बांट दिया गया है बेसिकली। एक बांट दिया गया है कोर सब्जेक्ट के नाम से। कोर सब्जेक्ट का मतलब ये हर किसी बच्चे के पास कंपलसरी होगा ही होगा। दूसरा आपका ऑप्शनल मैं कहूंगा, इसके भी बहुत सारे पार्ट कर दिए हैं, उसमें से आपको ऑप्शन चूज करना होगा, वो कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है, चेंज होगा। पर कोर सब्जेक्ट की बात करें तो चाहे नॉन का, एसओएल, रेगुलर, किसी भी स्ट्रीम का बच्चा हो तो वो चूज कर सकता है। तो देखते हैं सर कोर सब्जेक्ट कौन कौन सा है हमारा, उसके ऊपर फोकस करते हैं। सर ये हमारा कोर सब्जेक्ट है। कोर सब्जेक्ट में बात करें तो मैनेजमेंट एंड प्रिंसिपल एप्लीकेशन और प्रोग्राम के अंदर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट। बेसिकली इस सब्जेक्ट को मैं थोड़ा सा डिटेल में लेके जाऊंगा तो ये कहीं ना कहीं जो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था आपका बिजनेस स्टडी बीएसटी से रिलेटेड थोड़ा होने वाला है। तो ये सब्जेक्ट देखो सबको मिलेगा, आप जिसको मिलेगा वो लेना ही, ये तो कोर ही सब्जेक्ट है, इसमें तो ऑप्शन है नहीं, चाहे बच्चा एसओएल का है, चाहे रेगुलर का है, चाहे एनसी वेब का है, ठीक है।
इसके बाद अगला है बिजनेस लॉ, बिल्कुल न्यू सब्जेक्ट है, इसकी क्लासेस हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और स्टार्ट है भी पहले से हमारे चैनल के ऊपर। तो बिजनेस लॉ, बिजनेस लॉ के अंदर क्या रहेगा सर? बिजनेस लॉ के अंदर रहने वाला है कि स्टार्टिंग में जो हमारा लॉ यानी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट है, काफी सारे एक्ट है इसके अंदर, नेगोशिएबल नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है आपका, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है, एलएलपी है, तो वो चीजें पढ़ेंगे बिजनेस लॉ में। एक है एफए, फाइनेंशियल अकाउंटिंग कह देते हैं इसको, एफए भी बोल देते हैं। तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग मैं आपको टीच करूंगा और फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर क्या होता है नहीं होता है वो सारी चीजें डिस्कस करेंगे। तो साहब ये जो तीन सब्जेक्ट मैंने यहाँ पे बताए हैं, तीन सब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट सभी के लिए कॉमन होने वाला है, किसी के पास कोई चॉइस कोई ऑप्शन नहीं होने वाले हैं इस तीन सब्जेक्ट के अंदर अंदर। इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है कि ये तीन सब्जेक्ट सभी को कॉमन मिलेंगे। अब बाकी के बच गए एक, दो, तीन और चार सब्जेक्ट और सात सब्जेक्ट बताए थे। तो बाकी के जो सब्जेक्ट्स हैं इसमें से जनरल इलेक्टिव जीई नाम दे दिया उन्होंने, इसमें से कोई एक सब्जेक्ट चूज करना है। आप एक बात ध्यान रखिएगा, जो ये सब्जेक्ट्स आपको दिए गए हैं इन सब्जेक्ट्स में से जो भी आप सब्जेक्ट चूज करेंगे तो ये क्या करते हैं कि आपके छह सेमेस्टर में रोल ओवर करके आगे पढ़ाएंगे। जैसे सपोज किसी ने यहाँ पे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन चूज कर लिया तो उसको सेमेस्टर टू के अंदर फाइनेंशियल फॉर एवरीवन पढ़ना पड़ेगा, या फिर जिसने मार्केटिंग चूज कर लिया तो उसको कोई और अकाउंटिंग फॉर एवरीवन, मतलब ये पूरे के पूरे सब्जेक्ट वो पढ़ाएंगे लेकिन सेमेस्टर वाइज। तो अभी आप कौन सा सब्जेक्ट चूज करोगे, सिंपल सी बात, तो अभी ये जानना चाहते हो कि कौन सा सब्जेक्ट चूज करेंगे। तो सर इसके अंदर ना एक सब्जेक्ट न्यू अमेंडमेंट आया था, चेंजेस आया था, ऑनर्स के लिए एक सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स इसके अंदर प्रोविजन रखा गया है, तो आप इकोनॉमिक्स चूज कर सकते हो। यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, इकोनॉमिक्स चूज कर सकते हो। दूसरा आपको आसान सब्जेक्ट में बोलूंगा तो फाइनेंस फॉर एवरीवन है, इसके अंदर बड़ा सिंपल सा है, पोस्ट ऑफिस में किस तरीके से क्या चीजें की जाए उसके ऊपर चर्चा हो। तो मैं आपसे क्या कह रहा था कि सर इसके अंदर आप फाइनेंस फॉर एवरीवन चूज कर सकते हैं और इकोनॉमिक्स भी चूज कर सकते हैं। बाकी देखिए आप अगर सोचेंगे ना कि सर इन सब्जेक्ट में से कोई ऐसा सब्जेक्ट ले लें आसान, तो मैं अभी सेमेस्टर वन के लिए बच्चों को बोलना चाहूंगा, क्योंकि अभी न्यू कॉलेज में गए हो, एकदम से सात सब्जेक्ट पढ़ना, अभी तक हमने सिर्फ पांच सब्जेक्ट पढ़ा था, छठा एडिशनल था, तो थोड़ा पजल हो जाओगे। तो उन सब्जेक्ट्स का आप सिलेक्शन करिए जो कि इजी और आसान है, जिसमें से मैं बोलूंगा फाइनेंस फॉर एवरीवन इजी है और इकोनॉमिक्स आपने पढ़ रखा है तो वो तो आपके लिए इजी ही लगेगा। सर फाइनेंस फॉर एवरीवन में क्या पढ़ाया जाता है सर कि पोस्ट ऑफिस में कौन कौन से खाते होते हैं, बैंक में कौन कौन से खाते होते हैं, मोबाइल बैंकिंग कैसे यूज करते हैं, तो थोड़ा उसके बारे में बताया गया है कि रोजमर्रा में, तो आप उससे जल्दी इजीली कनेक्ट हो पाओगे। बाकी अगर इसमें से कोई भी सब्जेक्ट आपका ट्वेल्थ में था इससे टच में, तो डेफिनेटली आप उसको चूज कर सकते हैं। इसका स्टडी मटेरियल बेस्ट इसके अंदर क्या पढ़ाया जाएगा तो मैं आपको बताना चाहूंगा, एसओएल की वेबसाइट पे चले जाओगे आप, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा।
और वहाँ पे जाके इनका स्टडी मटेरियल पड़ा हुआ है, चाहे रेगुलर का बच्चा है वो भी, चाहे एस नॉन का, क्योंकि ना तो नॉन कॉलेज वाले स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, ना ही रेगुलर कॉलेज वाले स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। एसओएल वाले स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, तो उनके वेबसाइट पे जाके आप आइडिया लगा सकते हो कि इसके अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं, क्या ये सब्जेक्ट ट्वेल्थ से रिलेटेड है, क्योंकि ट्वेल्थ में भी हर बच्चों के पास अलग-अलग होता है। और जो बच्चे साइंस के स्ट्रीम के बच्चे हैं वो तो सर आप फाइनेंस फॉर एवरीवन ले लीजिए, उनके लिए ज़्यादा बेटर रहने वाला है, ठीक है। तो अकाउंटिंग फॉर एवरीवन भी है, ये भी आसान है, आप देखना चाहेंगे तो। लेकिन वो अब इसमें से पता है क्या सबसे मेन प्रॉब्लम क्या है, मैं तो सारी बातें बता ही रहा हूं, इसके अंदर से कोई एक चूज करना है। अब रेगुलर कॉलेज वालों की हर कॉलेज की अपनी मर्जी है कि इसमें से कौन सा सब्जेक्ट देगा। मैंने बताया कि अगर ये मिले तो प्रायोरिटी पे ये ले लेना। अब मान लेते हैं कि श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स वालों ने बोला भैया हम तो देंगे अकाउंटिंग फॉर एवरीवन, और ऐसे ही केएमसी करोड़ीमल कॉलेज ने बोला हम तो देंगे फाइनेंस फॉर एवरीवन। यानी जिस कॉलेज में जो फैकल्टी अवेलेबल होता है उसी के हिसाब से आपको सब्जेक्ट्स दिया जाता है। सेम एसओएल के अंदर भी आपको दो से तीन ऑप्शन दे दिए जाते हैं, उसमें से कोई एक चूज करने को दिया जाता है। कभी भी आपके साथ ऐसा नहीं होगा कि कॉलेज वाले पूरी लिस्ट दे देंगे, ये छह के छह सब्जेक्ट्स का, बोलेंगे इसमें से कोई एक चूज करो, वो बोल देंगे एक या दो सब्जेक्ट्स देंगे, बोलेंगे इसी में से चूज करो। तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं इस कमेंट को स्पेशली व्यू करूँगा कि आपको कौन से ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, उस पर वीडियो भी बना दूँगा कि आपको कौन सा सब्जेक्ट इसमें से लेना चाहिए। और रही बात एसओएल के अंदर, बहुत सारे बच्चों ने तो सर एडमिशन ले लिया, हमने तो कोई और सब्जेक्ट ले लिया। तो ऐसे सिचुएशन में जिन बच्चों ने एडमिशन ले लिया और सब्जेक्ट चूज कर लिया, वो सिंपल सा एक एप्लीकेशन देके एसओएल डिपार्टमेंट में अपना सिलेबस, अ, सब्जेक्ट चेंज करा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, free of cost within hour change हो जाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। थोड़ी सी लेट वीडियो है। इसके बाद आपका एबिलिटी एनहांसमेंट, जिसके अंदर आपका हिंदी, इंग्लिश और ये दो चीजें होते हैं। एबिलिटी एनहांसमेंट के अंदर हिंदी और इंग्लिश और लैंग्वेज के ऊपर फोकस करते हैं। तो मे बी वो आपको हिंदी दे, मे बी आपको इंग्लिश दे, वो कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करेगा। मैं फिर से कहना चाहूँगा, जो ये सारे सब्जेक्ट्स हैं ना, ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स वो सब्जेक्ट्स हैं जिसके अंदर किसी को कोई चॉइस नहीं मिलेगा, इसमें से चॉइस मिलेगा। और चॉइस भी ऐसा मत सोचिए कि इन सभी में से कोई एक चॉइस मिल जाएगा, आपको कॉलेज वाइज स्पेसिफिक लेना पड़ेगा, इसमें चॉइस करना पड़ेगा। अब इसके बाद आ जाते हैं स्किल एनहांसमेंट के, आपके स्किल एनहांसमेंट होगा। अगेन देखिए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, देखिए चे-, चे-, चेक करिएगा, यहाँ पे भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन सर दोनों में चॉइस, अगर आपने यहाँ चॉइस कर लिया तो यहाँ पे कोई और ऑप्शन खुल जाएगा। बेसिकली दिल्ली यूनिवर्सिटी या अदर यूनिवर्सिटी का कोर मोटिव यही है कि हम बच्चों को सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाएँ। आप अभी अपने हिसाब से अभी सब्जेक्ट चूज कर लीजिए, बाद में हम आपको दूसरा सब्जेक्ट देंगे। इसमें कुछ एक सब्जेक्ट्स मैंने सारे नहीं लिखे हैं, सारे सब्जेक्ट लिखता तो बहुत लंबा हो जाता, मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूं जो ऑप्शन मिलेगा। ऐसे ही पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, यहाँ पे देखिए फाइनेंस फॉर एवरीवन, यानी यहाँ पे भी मैं वही कहूंगा फाइनेंस फॉर एवरीवन। और यहाँ पे ना एक सब्जेक्ट ये आसान है, बिजनेस कम्युनिकेशन। ये जो हम आपस में बातचीत कर रहे हैं, मैं भी एक कम्युनिकेशन कर रहा हूं आपका इंटरनेट के थ्रू, यानी आपका डिजिटली आपसे कम्युनिकेट कर रहा हूं, तो ये सारी चीजें। तो इस वाले में से अगर आपको ऑप्शन मिला तो मैं बोलूंगा बिजनेस कम्युनिकेशन चूज कर लिएगा, थोड़ा सा आसान होगा। और एक आप ये पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, लेकिन सर चूज करते समय पे एक बात और ध्यान रखना है, क्या इस सब्जेक्ट्स के इजीली स्टडी मटेरियल मार्केट में अवेलेबल है? हमने सब्जेक्ट्स तो चूज कर लिया, मान लेते हैं हमने चूज कर लिया सर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट बहुत अच्छा सब्जेक्ट्स है, लेकिन इसका आपको स्टडी मटेरियल नहीं मिल रहा, नोट्स नहीं मिल रहा, कुछ नहीं मिल रहा, और पेपर में कैसे लिखोगे? ये चीज भी आपको ध्यान रखना है सिलेक्शन करते टाइम पे। तो मैंने अगेन कहा कमेंट में आप लिखिएगा, मैं आपको क्लियरली बताऊंगा कि कौन से सब्जेक्ट्स इसमें जिसके स्टडी मटेरियल भी मार्केट में अवेलेबल है, इस पे स्पेशली मैं फोकस रखूंगा, ठीक है ना, जो सैम वन के बच्चे हैं वो। अगला फिर से एक आ जाएगा, इसके अंदर इंग्लिश है तो यहाँ पे हिंदी आ जाएगा या हिंदी इंग्लिश इसमें से चॉइस आ जाएगा। तो बेसिकली देखा जाए तो ये तीन कोर सब्जेक्ट्स हैं जो हर बच्चों को मिलेगा। इसमें कॉलेज वाइज चॉइस होता है, नॉन कॉलेज वाइज भी चॉइस रहेगा, और एसओएल का अपना अलग सिस्टम है उसका भी चॉइस रहेगा। इसमें हिंदी और इंग्लिश, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों हो गए, कितने हो गए पांच, और इसमें से कोई एक चूज करना पड़ेगा। कहने का मतलब है तीन सब्जेक्ट्स तो भैया हम कंपलसरी पढ़ाएंगे और इसमें से एक एक चॉइस करवा लेंगे आपसे, करेक्ट है। तो इस हिसाब से आपका पूरा का पूरा सेमेस्टर वन का सिलेबस डिजाइन किया गया। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से सेमेस्टर वन का डिजाइन किया गया। मैं एक वीडियो लेके आऊंगा आपके लिए जिसके अंदर किस सब्जेक्ट्स का कितने क्या चैप्टर है अंदर, उसके लिए भी मैं अलग से वीडियो बना के लाऊंगा। होपफुली आपको हेल्प मिल रहा होगा। आप जाइए अपने दोस्तों को बताइए कि कैसे उनकी हेल्प होगी, किस तरीके से सब्जेक्ट्स चूज कर पाए सेमेस्टर वन के अंदर। Thank you.